आरक्षण वालों को रेलवे में भर्ती करोगे तो ऐसे ही हादसे होंगे। रिजर्वेशन वालों की वजह से balasore में हुआ ट्रेन हादसा। आरक्षण से मेरिट का नुकसान होता है, इसलिए रेलवे में आरक्षण बंद कर देना चाहिए। ओडिशा के balasore में हुए भीषण ट्रेन हादसे के बाद से सोशल मीडिया पर इसी तरह की पोस्ट और कमेंट देखने को मिल रहे हैं, उसकी भरमार आ गई है। लोग ट्रेन हादसे के लिए कोटे वालों को जिम्मेदार बता रहे हैं। लोगों का कहना है कि रेलवे में आरक्षण से भर्ती हुए लोग सही से काम नहीं करते क्योंकि उनमें मेरिट नहीं होती और फिर वो इस तरह के गलतियां करते हैं जिससे हादसे होते हैं। लेकिन क्या सच में ऐसा है? आरक्षण वाले नाकाबिल होते हैं, उनमें मेरिट नहीं होती। आरक्षण के खिलाफ ये तर्क सालों से दिया जाता है। ऐसे लोगों को बस आरक्षण को गाली देने का बहाना चाहिए। बालासोर ट्रेन की टक्कर से पता चलता है कि भारत में रेलवे सिस्टम में गंभीर खामियां हैं। ये मामला पूरी तरह से तकनीकी गड़बड़ी, पुराने बुनियादी ढांचे, बजट में कटौती, लापरवाही और आधुनिक तकनीक की कमी के कारण हुआ है। इस ग्राफिक्स को देखिए, न्यू इंडियन एक्सप्रेस का ये ग्राफिक है जो बताता है कि करीब शाम सात बजे अप लाइन पर कोरोमंडल एक्सप्रेस डीरेल हुई थी। तेज रफ्तार थी, इसकी वजह से लगभग पूरी ट्रेन डीरेल हो गई और कोच एक तरफ डाउन लाइन और दूसरी तरफ एक और लाइन जिस पर मालगाड़ी खड़ी हुई थी उससे जाकर टकरा गई। लापरवाही ये है कि इतने बड़े हादसे के बावजूद भी डाउन लाइन पर आ रही ट्रेन को नहीं रोका गया था, समय पर उसको नहीं रोका गया। यशवंतपुर हावड़ा एक्सप्रेस कोरोमंडल एक्सप्रेस के पटरी से उतरने के करीब बीस मिनट बाद घटनास्थल पर पहुंची थी। यशवंतपुर हावड़ा एक्सप्रेस को रोका नहीं गया, वो भी ट्रैक पर पड़े डिब्बों से टकरा गई, डीरेल हो गई और इससे नुकसान और बढ़ गया। अगर समय रहते दूसरी ट्रेन को रोक दिया जाता तो नुकसान कम होता, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। रेलवे को हादसा होते ही तुरंत पता चलना चाहिए था क्योंकि ट्रेन की जीपीएस लोकेशन मॉनिटर होती है। रेलवे के सेफ्टी, जो सेफ्टी सिस्टम है उनको अलर्ट भेजना चाहिए था और दूसरी तरफ जो गाड़ियां आ रही थी उनको रोक देना चाहिए था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ये तकनीकी गड़बड़ियां हैं, ये लापरवाही है, ऐसा हुआ नहीं। अब बताइए कि क्या इन सब में आरक्षण वालों की गलती है? क्या ये आरक्षण वालों की वजह से हुआ है? क्या ये खराब हो चुकी रेल प्रणाली की समस्या नहीं है? फिर क्यों आरक्षण को गालियां दी जा रही हैं? रेलवे में आरक्षित वर्ग के लोगों के होने से रेलवे की क्षमता बढ़ी है, रेलवे का काम का जोर बेहतर हुआ है क्योंकि आरक्षण वाले कर्मचारी ज्यादा मेहनत करते हैं। मैं ये बात हवा में नहीं कर रहा, मैं बिना किसी प्रमाण की बात नहीं कर रहा, बल्कि ये बाकायदा एक इंटरनेशनल रिसर्च में साबित हो चुका है। ये बातें सामने आ चुकी हैं कि रेलवे में जो आरक्षित वर्ग के लोग हैं वो ज़्यादा काम करते हैं, उनकी वजह से रेलवे की जो प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ी है।
अश्वनी देशपांडे और थॉमस ई वेस्कोफ ने भारतीय रेलवे की प्रोडक्टिविटी पर एक रिसर्च किया था। इस रिसर्च का टॉपिक था, क्या रेलवे में आरक्षण लागू होने से उत्पादकता पर असर होता है, खराब असर होता है या वो कम होती है। भारतीय रेलवे की इस केस स्टडी को साल 2014 में रिसर्च जर्नल वर्ल्ड डेवलपमेंट में प्रकाशित किया गया था। मशहूर ये रिसर्च जर्नल है, इसमें ये प्रकाशित हुआ था। और रिसर्च टीम ने क्या किया था, रिसर्च टीम ने आठ रेलवे जोन में यह पता लगाया था कि जब आरक्षित वर्गों यानी S C S T OBC वर्ग के कर्मचारी काम करते हैं तो क्या कामकाज पर खराब असर पड़ता है या फिर काम में बेहतरी आती है। आरक्षण के जो लाभार्थी हैं, जो कर्मचारी हैं, उसका रेलवे पर क्या असर पड़ता है, ये उन्होंने देखा था। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस रिसर्च में यह सामने आया कि आरक्षित वर्गों के कर्मचारी बाकी कर्मचारियों से ज्यादा अच्छा काम करते हैं। आरक्षित वर्ग के कर्मचारियों का काम बेहतर होता है। आरक्षण से नौकरी पाने वाले लोगों के काम में बहुत कम गलती की गुंजाइश होती है, वो कम मिस्टेक्स करते हैं। रिपोर्ट कहती है कि SC/ST OBC वर्ग के कर्मचारियों की वजह से जो भारतीय रेल है उसका कामकाज बेहतर हुआ है, यानी रेलवे के कामकाज में बढ़ोतरी हुई है। ये ये रिसर्च टीम का निष्कर्ष है। और जो रिसर्च टीम है ये कहती है, इन्होंने तो ये भी कहा कि हमें अपने सर्वे में ऐसी कोई बात नहीं मिली, ऐसा कोई प्रमाण नहीं मिला जिससे ये साबित होता हो कि आरक्षण से रेलवे के कामकाज पर बुरा असर पड़ा हो, बल्कि आरक्षण के कारण रेलवे की प्रोडक्टिविटी में बढ़ावा ही आया है। ये रिसर्च टीम का निष्कर्ष है। यानी ये बात बाकायदा रिसर्च में साबित हो चुकी है कि आरक्षण से ना ही मेरिट का नुकसान होता है और ना ही कामकाज पर खराब असर पड़ता है। लेकिन बावजूद इसके बेहद जातिवादी नजरिए से इस तरह के हादसों में आरक्षण के नाम पर गालियां दी जाती हैं। यहां तक कि देश की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट भी कह चुकी है कि आरक्षण से मेरिट का कोई नुकसान नहीं होता। 2021 में नीट में ओबीसी आरक्षण लागू करने के मामले में फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि कोटा मेरिट के खिलाफ नहीं है। जिस तरह से हम योग्यता को समझते हैं वह व्यक्तिगत एजेंसी या क्षमता तक सीमित नहीं होनी चाहिए, लेकिन एक सामाजिक भलाई के रूप में कल्पना की जाती है जो समानता को आगे बढ़ाती है, क्योंकि यही वह मूल्य है जिसका हमारा संविधान समर्थन करता है। यानी जो सुप्रीम कोर्ट है उसका ये दावा है, उसका ये जजमेंट में उसने अपनी बात बोली है। रिसर्च रिपोर्ट में भी ये बात आ गई, सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया कि मेरिट का कोई नुकसान नहीं होता आरक्षण की वजह से, लेकिन मनुवादी लोगों को ना ही इस इंटरनेशनल रिसर्च पर भरोसा है और ना ही वो सुप्रीम कोर्ट पर यकीन कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने इस बारे में क्या कहा है। जिस मेरिट की जातिवादी लोग दुहाई देते हैं वो भी फर्जी है। अगर आप में मेरिट थी तो फिर आपने कभी कोई आविष्कार क्यों नहीं किया, कोई आधुनिक आविष्कार आपने क्यों नहीं किया?
आप में मेरिट है तो क्यों हमारे देश की एक भी यूनिवर्सिटी दुनिया की टॉप हंड्रेड यूनिवर्सिटी में नहीं आती, जबकि सारे के सारे चांसलर, शिक्षा मंत्री सवर्ण रहे हैं, सबके जो प्रोफेसर्स हैं वो सवर्ण हैं, तो क्यों आप कोई बड़ा एकेडमिक बदलाव नहीं कर पाए, बड़ा कोई आप नाम नहीं बना पाए? तो जिम्मेदारी किसकी है? और मेरिट एक तरह का छलावा है जिसे समाज के उन लोगों ने गढ़ा है जिनके पास पहले से ही बहुत सारी सुविधाएं थी। लेकिन ऐसे लोग अपने जन्मजात आरक्षण के बारे में कभी नहीं बोलते, वो कभी जातीय विशेषाधिकारों के बारे में बात नहीं करते, वो कभी अपनी सोशल कैपिटल के बारे में भी नहीं बोलते। बस उन्हें जब भी मौका मिलता है वो आरक्षण को कोसने लगते हैं। अगर आरक्षण से मेरिट का नुकसान होता तो सवर्णों को मिलने वाले ईडब्ल्यूएस यानी सुदामा कोटा, इसका समर्थन क्यों किया जाता? सुदामा कोटा का समर्थन कोई क्यों करता? क्या ईडब्ल्यूएस आरक्षण से मेरिट का नुकसान नहीं होता? सवाल उठता है कि भाई आप उसका एक तरफ कहते हो कि आरक्षण से मेरिट का नुकसान होता है और दूसरी तरफ आप सुदामा कोटा ईडब्ल्यूएस के आरक्षण की मांग करते हो, उसको पास होने पर तालियां बजाते हो, तो ये क्या है? शास्त्रों में इसे ही जातिवादी दोगलापन कहा गया है कि ये आपके डबल स्टैंडर्ड्स हैं, आपका दोगलापन है कि एक तरफ आप विरोध करते हैं, दूसरी तरफ जब वही सुविधा आपको मिलती है तो आप फायदा लेने के लिए कहते हैं कि बहुत अच्छी बात है, मिलना चाहिए। कोई SC/ST ओबीसी का कर्मचारी जब नौकरी करता है तो उसे बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, बल्कि डबल मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि उसकी जो ज़रा सी गलती है वो सिर्फ उसके लिए नहीं बल्कि उसकी पूरी कम्युनिटी के लिए होती है और उसकी पूरी कम्युनिटी को गाली दी जाती है कि ये तो कोटे वाले हैं, इनको कुछ आता नहीं है, आरक्षण की वजह से नौकरी मिल गई, पढ़ाई कर ली, इनको कुछ आता जाता नहीं है। इसलिए साइकोलॉजिकल प्रेशर में भी होता है। हमेशा आरक्षित वर्गों के लोग ज़्यादा मेहनत करते हैं कि वो ऐसा कोई काम ना करें जिससे उनके उनके समाज के ऊपर कोई उंगली उठाए, तो वो ज़्यादा मेहनत करते हैं। इसलिए इस तरह के हादसों के नाम पर आरक्षण को कोसना जातिवादी मानसिकता के सिवा कुछ नहीं है। हादसों की जिम्मेदारी सरकार की बनती है। रेलवे में लाखों पद खाली हैं, बीते नौ साल में तीन लाख पद रेलवे के खाली हैं, उनको नहीं भरा मोदी सरकार ने। कर्मचारियों पर काम का जबरदस्त दबाव है, बुनियादी ढांचे में कोई सुधार नहीं किया गया, जो ट्रैक्स थे उनको बदला नहीं गया, नया सिस्टम नहीं बनाया, नई तकनीक लेकर नहीं आए और बजट में कटौती कर दी। लेकिन मोदी सरकार से इस बारे में कोई सवाल नहीं पूछने वाला। और उसकी जगह लोग क्या कर रहे हैं, जो घटिया जातिवादी लोग हैं वो दलित बहुजनों के आरक्षण को गालियां दे रहे हैं। ऐसे लोगों को मानसिक इलाज की सख्त ज़रूरत है। वो जातिवादी इस बीमारी से पीड़ित हैं, इसलिए उनका इलाज होना चाहिए। उनको नज़दीकी जो मेंटल असिस्टेंट करने वाले जो लोग हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, उनके पास उनको भेजना चाहिए कि उनकी काउंसलिंग हो, उनको इलाज मिल सके। आपका इस बारे में क्या कहना है, कमेंट करके हमें आप अपनी राय बता सकते हैं। इस वीडियो को अन्य लोगों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो के अंत में आपसे एक छोटी सी अपील।
साथियों, अगर आपको द न्यूज़ बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यूआर कोड को स्कैन करें और न्यूज़ बीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यूआर कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsbeak@yesbank पर भी मदद भेज सकते हैं।
इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है News Beak Foundation, account number है 023588700000640। IFSC code है YESB0000235। Bank का नाम Yes Bank है और Branch है Nehru Place दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें। टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें 8595794224 पर व्हाट्सएप करें।